हेलो एवरीवन, आज है थर्ड जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं दो ऐसी कंपनियों के बारे में जिसका मालिकाना हक है वो मुकेश अंबानी जी के पास है, रिलायंस इंडस्ट्रीज के पास इनका मालिकाना हक है। पहली है Network18 और दूसरी है टीवी एटीन। दोनों ही मीडिया कंपनी है और दोनों ही शेयर्स में आपको पिछले कुछ दिनों में देखें तो अच्छी खासी रैली भी देखने को मिली है। लेकिन एक वक्त था पेंडेमिक के दौरान कि ये वो शेयर थे जिसमें बढ़िया तेजी आई थी कि इसको रोकना मुश्किल हो गया था। तीन चार गुना मुनाफा उसी वक्त इसने कमा कर दिया था, लेकिन उसके बाद इसमें हमें गिरावट देखने को मिली भी है। तो हाल फिलहाल में जब ये शेयर छत्तीस रुपए के ऊपर ट्रेड कर रहा है Network18 का और टीवी एटीन का इकतीस रुपए के ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो क्या खरीदारी करने का सही मौका यहाँ पर है कि नहीं, और जिन्होंने खरीदारी की है उनको यहाँ पर क्या करना चाहिए, उन सारी चीजों के बारे में इस वीडियो में हम बातचीत करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। उसके साथ साथ अगर आपने अभी तक मेरे Telegram चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो उसको भी सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Network18 की। तो थर्टी सिक्स रुपीज़ का ये शेयर है। पिछले एक महीने में हम देखें तो दो ढाई परसेंट का ग्रोथ है। काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन देखने को मिली है। आप देखिए तेजी आई, गिरावट आई, तेजी आई, गिरावट आई, तेजी आई, फिर गिरावट आई। पिछले एक साल में अगर हम देखें तो पचास परसेंट का ग्रोथ है। पंद्रह रुपए का ये शेयर था पेंडेमिक के दौरान, लेकिन ऐसी रैली आई कि ऑलमोस्ट पचास रुपए तक पहुंच गया, ऑलमोस्ट पचास रुपए तक। उसके बाद डेफिनेटली हमें गिरावट देखने को मिली है और पिछले तीन महीने से अगर हम देखें तो ये शेयर एक प्राइस रेंज में फंसा हुआ है। ये शेयर तैंतीस इकतीस रुपए से लेकर छत्तीस रुपए के प्राइस रेंज में फंसा है और उससे बाहर नहीं निकल पा रहा है। एक बड़ा सपोर्ट भी ले रहा है, ऐसा हम कह सकते हैं। तीन साल में चालीस परसेंट की गिरावट है, सिक्सटी टू रुपीज के लेवल से टूटकर नीचे भी आया है। दस साल में अगर हम देखें तो Network18 वो शेयर है जिसमें सेवेंटी टू परसेंट की गिरावट हम देख चुके हैं, एक सौ साठ रुपए के लेवल से टूटकर शेयर नीचे आया है। पिछले कुछ महीने पिछले कुछ सालों से इसका परफॉर्मेंस कुछ खास अच्छा नहीं है, लेकिन पिछले कुछ महीनों से डेफिनेटली इसका परफॉर्मेंस जो है वो बेहतर हुआ है। स्मॉल कैप शेयर है, तीन हज़ार आठ सौ चालीस करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। एन एस ई में देखें तो बीस लाख के आसपास का वॉल्यूम ट्रेड है। बी एस ई में देखें तो चार लाख के आसपास का वॉल्यूम ट्रेड देखने को मिल रहा है। शेयर होल्डिंग में प्रमोटर के पास सबसे बड़ी होल्डिंग है पचहत्तर परसेंट की, जबकि एफ आई एस और म्यूचुअल फंड के पास बहुत ही कम होल्डिंग है और उन्होंने भैया बिकवाली भी की है। Three point zero nine percent की होल्डिंग एफ I S के पास है, zero point two nine percent की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास देखने को मिल रही है। डिविडेंड दो हज़ार आठ से पे करना बंद कर दिया है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं Network18 की, तो टेक्निकल रेटिंग जो इनकी है वो अभी में न्यूट्रल है, क्योंकि अभी कंपनी में अगर हम देखें तो ऐसा कुछ खास देखने को नहीं मिल रहा है जो एंकरेजिंग हो, जो इन्वेस्टर्स को खरीदने के लिए अट्रैक्ट करे, जो यूजर को खरीदने के लिए अट्रैक्ट करे।
रिटेल निवेशकों का भी भरोसा अगर हम देखें तो यहाँ पर है जरूर, लेकिन खरीदारी करने के लिए अट्रैक्ट अभी भी नहीं कर रहा है ये। यहाँ पर आप देखेंगे तो इनका जो, अगर एक और चीज मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो यहाँ पर कंपनी के जो प्रॉफिट्स हैं वो अच्छे हैं, रेवेन्यूज बेहतर है इनके, इसमें कोई शक नहीं है। कंपनी के जो रेवेन्यूज है वो बेहतर है, कंपनी का जो प्रॉफिट है वो पिछले काफी वक्त में उतना अच्छा, सॉरी यहाँ पे प्रॉफिट उनका ठीक से दिखाया नहीं गया है, जबकि ये वाला इनका कंपनी का Network eighteen का असली प्रॉफिट है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कंपनी जो है वो नुकसान में है, कंपनी लॉस में है। साढ़े नौ करोड़ का लॉस इनको सितंबर में हुआ था, जून में बासठ करोड़ का लॉस हुआ और पिछले साल तकरीबन साठ करोड़ का इनको नुकसान हुआ था। नेट नेट सेल की बात करेंगे तो हजार करोड़ के आसपास के इनके नेट सेल हमें जरूर देखने को मिल रहे हैं। और प्रमोटर के बाद जैसे हमने ऑलरेडी कर ली कि अच्छी खासी होल्डिंग है पचहत्तर परसेंट की। और जो सबसे बड़ी बात है Network eighteen में वो यही है कि इनका जो मालिकाना हक है वो मुकेश अंबानी जी के पास है। दूसरी एक और बात, कंपनी बहुत बड़ी है, ठीक है, Network eighteen और टीवी एटीन कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है, बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत बड़ा ग्रुप है इनका। आप इनके टीवी चैनल्स आपने देखे ही होंगे, टीवी पे इनके काफी सारे चैनल्स आते हैं, न्यूज के चैनल्स है, इसके अलावा हिस्ट्री टीवी एटीन हो गया, कई सारे म्यूजिक के इनके चैनल्स है, उसके अलावा कलर्स भी इन्हीं का है। कलर्स की अगर हम जो बात कर रहे हैं वो भी इन्हीं का है, वाईकॉम प्रोडक्शन जो है वो भी इन्हीं का है, फिल्में बनाने का काम करते हैं ये लोग, तो काफी बड़ा इनका बिजनेस है, इसमें कोई शक नहीं है। दूसरी जो कंपनी है वो टीवी एटीन ब्रॉडकास्ट है, इकतीस रुपए का ये शेयर है। इसमें भी देखिए दोनों एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, दोनों का प्राइस रेंज आपको सेम ही देखने को मिलेगा। जो प्राइस रेंज टीवी एटीन का होगा वही प्राइस रेंज Network eighteen का होगा। और रीजन सिंपल है कि ये दोनों कंपनी भविष्य में मर्ज होने वाली है। दोनों कंपनी जो है Network eighteen T V eighteen merge होने वाली है। इनके साथ दो और कंपनी है, हाथवे और डेन नेटवर्क, जिनके बारे में ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ इससे पहले के वीडियोस में भी। इन चारों कंपनियों को मर्ज करके एक कॉमन कंपनी बनाने का प्लान है मुकेश अंबानी जी का, क्योंकि ये चारों ही कंपनी मुकेश अंबानी जी के अंडर में है। तो Network eighteen, T V eighteen, Den network और हाथवे, इन चारों कंपनियों को मर्जर का प्लान है। और इसीलिए अगर आप प्राइस चार्ट भी देखेंगे तो चारों कंपनियों के जो प्राइस चार्ट है वो ऑलमोस्ट आपको सेम देखने को मिलेंगे। इसमें भी देखिए पेंडेमिक के दौरान बारह रुपए के ऊपर था, बाद में ऐसी तेजी आई कि चालीस रुपए तक पहुंच गया, तीन गुना पैसा इसने कमा कर दे दिया, उससे भी ज्यादा पैसा कमा कर दिया इस कंपनी ने। उसके बाद आप देखिए मिड कैप शेयर है, पांच हजार तीन सौ करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। वॉल्यूम ट्रेड बहुत कम है, बत्तीस लाख है, क्योंकि यूजर का भी अगर हम देखें तो ज्यादा बड़ी क्वांटिटी में लोग यहाँ पर इंटरेस्टेड नहीं है, क्योंकि कोई बड़ी ऐसी खबर नहीं है, कोई ऐसा काम नहीं किया इस कंपनी ने कि जिसके चलते यहाँ पर लोगों को अट्रैक्ट कर पाए।
प्रमोटर के पास साठ पॉइंट चालीस परसेंट की होल्डिंग है, एफ I के पास बारह पॉइंट चौदह परसेंट की होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड ने यहाँ पर ऑलमोस्ट एग्जिट करने का प्लान बनाया है। एक पॉइंट पाँच चार परसेंट की म्यूचुअल म्यूचुअल फंड की होल्डिंग अब ज़ीरो पॉइंट दो पाँच परसेंट ही देखने को मिल रही है। और यहाँ पर प्रमोटर कौन है? Network eighteen. Network eighteen यहाँ के प्रमोटर्स है सबसे बड़े, इक्यावन पॉइंट एक सात परसेंट की होल्डिंग है उनके पास। यहाँ पर अगर मैं टीवी एटीन के बारे में देखा तो टेक्निकल रेटिंग जो है वो इनकी भी न्यूट्रल है, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा कंपनी ने, दोनों ही कंपनी ने ऐसा कुछ किया नहीं है कि जिससे लोगों में इसके बारे में एक्साइटमेंट हो। डेट पड़े हुए हैं दोनों ही शेयर्स, अपना काम कर रहे हैं, कोई बड़ा प्रॉफिट नहीं कमाया है और ना ही कोई बड़ी अनाउंसमेंट हुई है कंपनियों के द्वारा। According to Money Control user seventy five percent लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं और पच्चीस परसेंट लोग आपको यहाँ पर बेचने की सलाह भी दे रहे हैं। उसके अलावा भी यहाँ पर एक और चीज़ है कि कोई बड़ी ब्लॉक डील नहीं हुई है, कोई बड़ी इनसाइडर ट्रांजैक्शन समरी हमें देखने को नहीं मिली है, तो ये एक पॉजिटिव चीज़ तो बिल्कुल भी नहीं है किसी भी कंपनी के लिए। उसके अलावा इसके भी जो नेट सेल्स है वो तकरीबन हज़ार करोड़ के आसपास के इनके भी नेट सेल्स हमें देखने को मिल रहे हैं। सितंबर में पचहत्तर करोड़ का इनका मुनाफा था जो बहुत ही बेहतरीन था। इससे पहले जून में सिर्फ एक करोड़ का प्रॉफिट था, इससे पहले तेईस करोड़ का प्रॉफिट था। तो इसके प्रॉफिट्स अच्छे हैं और इनकी जो सेलिंग है वो भी बेहतर देखने को मिली है। लेकिन Network eighteen की अगर हम बात करें, दोनों कंपनी की मैं अगर मैं बात करूँ तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि फ्यूचर में ये कंपनी में और बड़ी तेजी आपको देखने को मिल सकती है। रीजन सिंपल है, हाल फिलहाल में जो गिरावट यहाँ पर आई है वो पेंडेमिक के दौरान आई थी और अभी भी जो इनका मेन बिजनेस है फिल्में बनाने का, टीवी चैनल्स का, वो उतना फुल फ्लेज में काम नहीं कर पा रहा है, क्योंकि अभी लॉकडाउन के दौरान, पेंडेमिक के दौरान जो फिल्मों की शूटिंग है वो अभी शुरू नहीं हुई है, ना ही इनकी कोई नई मूवी रिलीज हो पा रही है और ना ही कोई नई मूवी की शूटिंग शुरू हुई है, ना ही वो रिलीज हुई। तो इससे कहीं ना कहीं इनके ऊपर असर जरूर पड़ेगा। लेकिन फिर भी आ, मुझे लगता है कि शेयर कछुए की गति से ही आगे बढ़ेगा, कोई बड़ी तेजी शॉर्ट टर्म में यहाँ पर देखने को नहीं मिलने वाली है, कोई बड़ा चमत्कार यहाँ पर शॉर्ट टर्म में नहीं होने वाला है। कछुए की गति से ही धीरे धीरे ये शेयर आगे बढ़ेगा। बड़ा चमत्कार यहाँ पर तब होगा जब मर्जर की अनाउंसमेंट होगी और जब मर्जर की डेट आ जाएगी यहाँ पर सामने। क्योंकि देखिए जो प्लान है मुकेश अंबानी जी का वो यहाँ पर यही है कि चारों कंपनी को मर्ज करके एक कॉमन कंपनी बना दी जाए Network eighteen के नाम से, और बाद में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट लाया जाएगा। प्रीवियस में यहाँ पर टाइम्स ग्रुप के साथ और सोनी ग्रुप के साथ बातचीत चल रही थी इनकी, और फ्यूचर में भी जब मर्ज हो जाएगा तो बड़ा इन्वेस्टमेंट लाया जाएगा और हो सकता है कि बड़े ग्रुप के साथ बातचीत भी इनकी चल जाए। क्योंकि अगर हम देखने जाए तो Network eighteen एक इतना बड़ा मीडिया हाउस है कि जिनके पास इतने सारे लीवर्स हैं और सक्सेसफुली लीवर्स हैं जो फ्यूचर में काफ़ी बड़े बन सकते हैं। अभी से बड़े ही हैं लेकिन फ्यूचर में किसी बड़ी कंपनी के साथ कोलैब करने के लिए तैयार भी है। तो इसीलिए Network eighteen की, जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में ही कहा कि इनकी कई सारी टीवी चैनल्स है, चाहे हम न्यूज़ की बात करें, चाहे एंटरटेनमेंट की बात करें या फिर चाहे और किसी म्यूजिक की बात करें, हर सेगमेंट में है। इवन जो सबसे बड़ा ऑनलाइन टिकट बुकिंग प्लेटफॉर्म है बुक माई शो, जिससे हम लोग मूवी के लिए टिकट बुक करते हैं, वो भी इन्हीं का प्लेटफॉर्म है, बुक माई शो भी इन्हीं का है। अभी थिएटर्स बंद है इसीलिए बुकिंग कुछ नहीं हो पा रही, वहां से रेवेन्यू भी कुछ नहीं निकल रहा है। लेकिन फ्यूचर में जैसे ही कोरोना की वैक्सीन लग जाएगी, थिएटर शुरू हो जाएंगे, बिजनेस शुरू हो जाएगा, तो डेफिनेटली ये वो कंपनी होगी जो दोबारा से एक तेजी की तरफ आगे बढ़ती हुई देखने को मिल जाएगी। तो इसीलिए अगेन मैं यहाँ पर रिपीट करना चाहूँगा कि शॉर्ट टर्म में कुछ नहीं होने वाला है, वक्त लगेगा इस कंपनी के शेयरों में तेजी आने के लिए। दोनों ही शेयर मेरी बने रहने की सलाह होगी, लेकिन शर्त सिर्फ इतनी है कि नजरिया आपका यहाँ से एक डेढ़ साल का हो। और दूसरी बात यहाँ पर यह कि टुकड़ों में ही खरीदारी करें अगर आप फ्रेश बाइंग भी कर रहे हो तो। अगर आपको पाँच सौ शेयर खरीदने तो पहले सिर्फ सौ शेयर खरीदे, फिर वेट करें, गिरावट आए तब और क्वांटिटी ऐड करें, गिरावट आए तब और क्वांटिटी ऐड करें। इसी तरीके से आप यहाँ पर प्ले करें। और देखिए दोनों ही कंपनी इतनी बड़ी और स्ट्रांग है और इतना बड़ा बैकबोन है इनके पास कि बर्बाद होने वाली ये कंपनी नहीं है, बल्कि आने वाले दिनों में और बढ़ सकती है दोनों ही कंपनी। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Network eighteen और टीवी एटीन इन दोनों के बारे में आप क्या सोच रहे हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.